अस्सलाम वालेकुम dear students, parents and teachers. Types of noun में हम दो टाइप्स पहले पढ़ चुके हैं, proper noun and common noun. आज हम पढ़ेंगे काउंटेबल नाउन। जी तो बच्चों, क्लास में जितने स्टूडेंट बैठे हुए हैं, एक बच्चा उठे और ये स्टूडेंट गिन ले कितने हैं, ठीक है जी, यस। तो अभी मेरी क्लास में कितने स्टूडेंट हैं? ट्वेंटी। तो ये हमने क्या किया है, काउंट किया है ना, one two three up to twenty. तो मेरी क्लास में अभी ट्वेंटी स्टूडेंट्स बैठे हुए हैं, ठीक है। तो हम इनको क्या कर सकते हैं, काउंट कर सकते हैं। तो जो चीज़ें हम काउंट कर सकते हैं उसको हम क्या कहते हैं, काउंटेबल नाउन। फॉर एग्जांपल ये मार्कर है, काउंट कर सकते हैं, वन मार्कर, ये कितने हो गए, टू मार्कर्स, ठीक है। तो जो चीज़ें भी हम काउंट कर सकते हैं, जिस तरह बुक्स वगैरह हो गई, ये भी हम काउंट कर सकते हैं। पहले आ जाते हैं डिफिनीशन की तरफ। डैट कैन बी काउंटेड, क्या है, डैट कैन बी काउंटेड, जो कि हम गिन सकते हैं जो चीज़ें, उनको क्या कहते हैं, काउंटेबल नाउन कहते हैं। फॉर एग्जांपल एप्पल, जी बेटा कितने हैं, वन, वेरी गुड। अब कितने एप्पल नज़र आ रहे हैं जी, थ्री, शाबाश। अब कितने नज़र आ रहे हैं, नाइन, ठीक है। तो ये एप्पल्स हम क्या कर सकते हैं, जितने भी हों हम काउंट कर सकते हैं, वन टू थ्री, ठीक है। इसी तरह हमारे पास चेयर, जी ये कितनी है, वन, अब कितनी है, टू, और अब फाइव, शाबाश। हमारे पास चेयर्स क्या है, काउंटेबल है, ठीक है, इसको हम काउंट कर सकते हैं। बॉल, जी कितने हैं, वन, अब कितने हैं, फाइव, अब कितने हैं, टेन, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या है, बॉल भी काउंटेबल है। तो इसी तरह जितनी भी चीज़ें आपको नज़र आ रही हैं जो आप काउंट कर सकते हैं उसको हम क्या कहते हैं, काउंटेबल नाउन कहते हैं। अब यहाँ पे हमारे पास एक नोट मैंने लिखा हुआ है, कैन टेक आर्टिकल्स। जो काउंटेबल नाउन होते हैं वो उनके साथ हम अगर एक चीज़ को हम ज़ाहिर करें कि ये एक पेन है या एक ऑरेंज है तो उसके लिए हम ए या एन लगाएंगे। तो ये इंशाअल्लाह आगे पेज नंबर 87 जो कि इंग्लिश की टेक्स्ट बुक है फिफ्थ क्लास की, उसमें है, आगे आ रहे हैं, ठीक है। ये इंशाअल्लाह आगे पढ़ेंगे। अभी फ़िलहाल आप लोगों ने याद रखना है किसको, काउंटेबल नाउन, और जो पीछे पहले दो पढ़ चुके हैं प्रॉपर नाउन, कॉमन नाउन, ठीक है। और इसके बाद अभी आने वाला है अनकाउंटेबल नाउन।